हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ की इंग्लिश की बुक से चैप्टर नंबर थ्री की poem how to tell wild animals. इसके राइटर हैं कैरोलाइन वेल्स। इस पोएम में उन्होंने मजाकिया तौर पर ये हमें बताया कि किस तरह से हम जंगली जानवरों को पहचान सकते हैं। तो चलिए इस पोएम को स्टार्ट करते हैं। यहाँ लिखा है, if ever you should go by chance, अगर आप बाय चांस जाते हो to jungles in the east, यानी पूरब की ओर जंगल्स में, and if there should to you advance, और आपके सामने अगर आता है a large and tawny beast, tawny means brown yellowish colour का जानवर, बीस्ट मीन्स जानवर, और अगर आपके सामने लार्ज और टॉनी बीस्ट आता है, if he roars at you, और अगर वो आपके ऊपर दहाड़ता है, एज you are dying, और उसकी दहाड़ सुनकर आपको लगता है कि आप नहीं बचेंगे, you will know it is the Asian lion, आप जान जाएंगे कि ये एशियन लॉयन है। यहाँ पर क्या बताया गया है कि जब वो रोर करता है, जब वो दहाड़ता है, तब आप समझ जाएंगे कि ये कौन है, ये एशियन लॉयन है। आगे लिखा है, और if some time when roaming around, roaming around means घूमना, राइट। तो यहाँ लिखा है कि अगर कभी आप घूमते घूमते आपके सामने a noble wild beast greets you, एक नोबल यानी रॉयल वाइल्ड बीस्ट यानी जंगली जानवर अगर आपको ग्रीट करता है with black strips on a yellow ground, और उसकी जो बॉडी है वो येलो कलर की है और उस पर ब्लैक स्ट्रिप्स हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो धारियाँ हैं वो ब्लैक हैं, तो इन्हें ही ब्लैक स्ट्रिप्स कहा जाता है। और यहाँ क्या कहा जा रहा है, और उसकी बॉडी कैसी है, येलो है और उस पर ब्लैक कलर की अगर स्ट्रिप्स है। Just notice if he eats you, लेकिन जस्ट नोटिस करना कि कहीं वो आपको ना खाए। This simple rule may help you learn, और ये सिंपल रूल आपको ये समझने में, ये सीखने में मदद कर सकता है the Bengal tiger to discern, यानी कि ये जो सिंपल रूल है ये आपको ये बताने में, ये सीखने में मदद कर सकता है कि वो बिस्ट कौन सा है, वो बिस्ट बंगाल टाइगर है। ये सिंपल रूल आपको वो बिस्ट पहचानने में मदद कर सकता है, वो बिस्ट बंगाल टाइगर है। नेक्स्ट है, if strolling forth a beast you view whose hide with spots is peppered.
If strolling forth, यानी आप कैजुअली वॉक करते हुए जा रहे हो, अ बीस्ट you view, और एक जानवर आप देखते हो, whose hide with spots is peppered. Hide means skin of the animals, यानी एनिमल्स की स्किन, और जिसकी स्किन स्पॉट से यानी डॉट से भरी हुई है। As soon as he has leapt on you, और जैसे ही वो आप पर झपटेगा, you will know it is the leopard, और आप जान जाएंगे ये लेपर्ड है। It will do no good to roar with pain, और अगर आप पेन से यानी दर्द से चिल्लाते हो इसका कोई फ़ायदा नहीं है। He will only leap and leap again, वो बार बार आप पर झपटेगा और बार बार आप पर अटैक करेगा। आगे लिखा है, यहाँ लिखा है, if when you are walking round your yard, अगर आप अपने गार्डन में घूम रहे हैं, you meet a creature there, और वहाँ आप एक क्रिएचर से मिलते हैं, who hugs you very very hard, जो आपको कस के गले लगा लेता है। Be sure it is a bear, be sure कि ये बेयर है यानी कि भालू है। If you have any doubts I guess, और अगर आपको डाउट है कि वो लविंग है कि नहीं है, I guess he will give you just one more caress, और मैं ये गेस करती हूँ कि वो आपको बार बार गले लगाएगा। यहाँ लिखा है though to distinguish beast of prey. Beast of prey means any animal जो कि दूसरे जानवरों को खाने के लिए हंट करता है, उसका शिकार करता है। तो यहाँ कहा गया है कि ऐसे जानवर को पहचानने के लिए, उन्हें डिस्टिंग्विश करने के लिए अ नोविस माइट नॉन प्लस, यानी कि ऐसा कोई जिस जो अपने काम में नया है उसको क्या बोलेंगे, नोविस कहा जाता है। और नॉन प्लस का मतलब होता है पजल्ड, कंफ्यूज होना। तो ऐसा इंसान जो कि अपने कामों में नया है वो कंफ्यूज हो जाता है ये पहचानने के लिए कि बीस्ट ऑफ प्रे कौन सा है, यानी कि जानवरों का शिकार करने वाला कौन सा जानवर है। The crocodile you always may tell from the hyena thus, लेकिन आप एक क्रोकोडाइल और एक हाइना के बीच में फ़र्क जान सकते हैं। Hyenas come with merry smiles but if they weep they are crocodiles. जो हाइना होता है वो स्माइल करता है, लेकिन अगर वो रोता है तो वो क्या है, वो क्रोकोडाइल है।
आगे लिखा है the true chameleon is small a lizard sort of thing. Writer कहती हैं कि एक कैमेलियन कैसी होती है, वो छोटी होती है और छिपकली जैसी होती है। He hasn't any ears at all and not a single wing. और सिंगल विंग नहीं होते, यानी उसके पंख भी नहीं होते। If there is nothing on the tree, अगर पेड़ पर कुछ भी नहीं है, it is the chameleon you see, और आप क्या देखेंगे, वो कैमेलियन है। यहाँ पर राइटर ने ये कहा है कि ट्री पर कुछ भी नहीं है, लेकिन वो फिर कहती हैं कि आप कैमेलियन देखते हैं, यानी जिसे हम गिरगिट कहते हैं वो देखते हैं। यानी कि जो गिरगिट होती है उसकी एक फीचर ये होती है कि वो जिस चीज़ पर बैठती है वो उसी के कलर को उसी कलर में बन जाती है। यानी गिरगिट अगर ब्राउन कलर की डाल पर बैठती है तो उसका कलर ब्राउन हो जाता है। अगर वो ग्रीन कलर के पौधे पर बैठती है या फिर पेड़ पर, पेड़ के पत्तों पर बैठ, पेड़ के पत्तों पर बैठती है तो उसका कलर ग्रीन हो जाता है, राइट। इस तरह से कैरोलाइन वेल्स मजाकिया तरीके से Wild Animals को पहचानना बताती हैं। एक बार फिर से हम लोग इसके समरी को देख लेते हैं। यहाँ पर वो कहती हैं कि अगर आप बाय चांस पूरब की ओर जंगल में जाते हैं और अचानक आपके सामने एक लार्ज और येलो ब्राउन कलर का बीस्ट सामने आपके आता है और अगर वो दहाड़ता है और उसकी दहाड़ सुनकर आपको लगता है कि आप नहीं बचेंगे, आप जान जाएंगे कि वो एशियन लायन है। फिर दूसरे स्टेंजा में वो बताती हैं कि अगर आप कभी घूमते घूमते जाते हैं और एक नोबल जंगली बीस्ट आपको ग्रीट करता है और उसकी जो बॉडी है वो येलो कलर की होती है और उसके ऊपर ब्लैक स्ट्रिप्स होती हैं, जस्ट नोटिस कीजिएगा कि वो, वो, वो आपको ना खाए। ये सिंपल रूल आपको ये सीखने में हेल्प कर सकता है, ये पहचानने में हेल्प कर सकता है कि वो बंगाल टाइगर है। आगे वो कहती हैं कि अगर आप कैजुअली वॉक करते हुए जाते हैं और आप एक बीस्ट को देखते हैं जिसकी जो स्किन होती है वो स्पॉट से भरी हुई होती है और जैसे ही वो आपके ऊपर छलांग लगाती है आप जान जाएंगे कि वो लेपर्ड है। और अगर आप दर्द से चीखते हैं, चिल्लाते हैं, ये आपके लिए कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि वो बार-बार आप पर अटैक करेगा। फिर आगे वो कहती हैं कि अगर आप अपने गार्डन में घूमते हुए जाते हैं और आप एक क्रिएचर से मिलते हैं जो आपको हार्डली आपको हग करता है, यानी आपको गले से लगाता है, be sure it is a bear, यानी कि वो भालू है। अगर आपको ये डाउट है कि ये आपको हग करेगा कि नहीं, ये भालू है कि नहीं, I guess वो आपको एक बार फिर से बार-बार हग करेगा, यानी गले लगाएगा।
और फिर नेक्स्ट स्टेंजा में वो डिस्टिंग्विश करती हैं, वो फ़र्क बताती हैं क्रोकोडाइल और हाइना में, और ये कहती हैं कि ये फ़र्क करने के लिए कि कोई जानवर बीस्ट ऑफ प्रे है कि नहीं, यानी दूसरे जानवरों का शिकार करने वाला है कि नहीं, यानी कि कोई ऐसा इंसान जो अपने काम में नया है वो कंफ्यूज है डिस्टिंग्विश करने के लिए कि वो जानवर बीस्ट ऑफ प्रे है कि नहीं, इसके लिए वो कहती हैं कि क्रोकोडाइल और हाइना को पहचान सकते हैं। हाइना स्माइल करता है और अगर वो रोता है तो वो क्रोकोडाइल है। आगे वो कहती हैं कि एक कैमेलियन यानी गिरगिट छोटा होता है और वो छिपकली जैसा होता है, उसके कान नहीं होते, उसके पंख नहीं होते, और अगर पेड़ पर कुछ भी नहीं है आप कैमेलियन को यानी गिरगिट को देखते हैं, यानी कि जो गिरगिट होती है जिस चीज़ पर बैठी होती है वो उसी कलर की हो जाती है। इस तरह से कैरोलाइन वेल्स मजाक के तौर पर जंगली जानवरों को पहचानने के बारे में बताती हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.